अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back to M S N mathematician YouTube channel. D H S के आप लोग जानते हैं हम लोग जो है ना वो thomas calculus के चैप्टर नंबर थ्री जो हमारे पास डेरिवेटिव्स वाला चैप्टर है उसकी हम लोग बात कर रहे हैं। हम लोग जो है ना वो एक्सरसाइज थ्री पॉइंट फाइव तक कर चुके हैं, लेकिन जो है ना वो इस चैप्टर को सॉल्व करने के दौरान अचानक मेरे जहन में ख्याल आया कि क्यों ना जो है ना वो आप लोगों को प्रोडक्ट रूल के बारे में बताया जाए, आप लोगों को क्वोशेंट रूल के बारे में बताया जाए, पावर रूल के बारे में बताया जाए, चेन रूल के बारे में बताया जाए। तो ये जो है ना वो रूल्स मैं अपलोड करने के बाद जो मेरे पास रिमेनिंग चैप्टर रह चुका है, जो भी रिमेनिंग एक्सरसाइजेज रह चुकी हैं, बाद में उसको डिस्कस करूंगा। तो आज का जो मेरा लेक्चर है ये मेरा होने जा रहा है पावर रूल के ऊपर। पावर रूल की मैं जो है ना वो डेफिनेशन बताऊंगा आप लोगों को, कंप्लीट इसकी प्रॉपर डेफिनेशन बताऊंगा। उसके बाद मैं इसका फार्मूला बताऊंगा, उसके बाद जो है ना वो डिफरेंट एग्जांपल्स को लेके, उसके बाद हमारे पास एक होता है constant multiple rule. Constant multiple rule को भी मैं आपको बताऊंगा, डिटेल के साथ एक्सप्लेन करूंगा। I will assure you sorry I assure you कि अगर आप लोग जो है ना वो कंप्लीट वीडियो देखेंगे आपको each and every point clear हो जाएगा। उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाल बटन को प्रेस कर लें, बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि नेक्स्ट टाइम जब भी कोई वीडियो अपलोड करता हूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो विदाउट वेस्टिंग our time चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो डियर स्टूडेंट, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मैं कोई भी जब लेक्चर अपलोड करता हूँ मैं जो ना वो उसको खलत मलत नहीं करता, यानी कि मैं कोई वो कहते हैं ना मतलब मिक्सअप कर देना सारी चीज़ों को, समझ नहीं आ रही होती कहाँ से स्टार्ट करना कहाँ पे एंड करना है। जिस तरह वो जो है ना वो पंजाबी में कहते हैं जी सात रंगिया चौल या हलवा कह लें, हलवा जो है ना वो मैं नहीं यहाँ पे करने वाला, ना ही पकाने वाला हूँ। मैंने जो है ना वो आपको point to point to the point each and everything मैं जो है ना वो शुरू से लेकर एंड तक कंप्लीट करूँगा। डेफिनेशन, फार्मूला, डिफरेंट एग्जाम्पल्स, उसके बाद कांस्टेंट मल्टीपल रूल भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम लोग जो है ना इसकी डेफिनेशन की बात करते हैं, ताकि डेफिनेशन तो आपको पहले क्लियर हो कि पावर रूल की डेफिनेशन क्या होती है। तो डियर इसकी जो है ना वो डेफिनेशन आप लोग लिखेंगे power rule in calculus, आप लोग लिखेंगे जी power rule in calculus, या फिर आप लोग लिख लें, यहाँ लिख लें power rule in calculus, या आप लिख लें power rule in derivatives is a method of differentiation, is a method of differentiation which is used। अच्छा जी, ये हम मेथड जो है ना वो कब इस्तेमाल करते हैं, which is used when, जब एन एक अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होती है आपको पता होना चाहिए, when an algebraic expression with power, यानी कि ऐसी अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन जिसके अंदर पावर भी मौजूद हो, जिसकी कुछ पावर भी होती है। When an algebraic expression with power needs to be differentiated, ये जो डेफिनेशन मैंने आप लोगों को बताई है ये आप लोग नोट भी कर सकते हो और मैंने बड़ी क्लियर कट आपको डेफिनेशन बताई है। देखें जी, power rule in calculus is a method of differentiation. Differentiation में वो ये जो रूल हम लोग इस्तेमाल करते हैं जो power rule है calculus के अंदर, which is used, जो कि इस्तेमाल होता है when an algebraic expression with power, जब भी आपके पास कोई अलजेब्रिक एक्सप्रेशन आ जाए पावर की फॉर्म के अंदर, नीड्स टू बी डिफरेंशिएटेड। जब आप लोगों ने किसी भी अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को जिसके अंदर पावर होती है उसको आपने डिराइव करना तो उसका डेरिवेटिव लेना होता है, तो उसको डिराइव करने के लिए, उसका डेरिवेटिव लेने के लिए हम लोग पावर रूल इस्तेमाल करते हैं। <clears throat> ये जो ना इसकी मेजर डेफिनेशन थी। अब इसकी जो ना वो एक और सिंपली आप लोग ये भी कह सकते हैं कि इन शॉर्ट, या फिर जो ना वो आप लोग ये भी लिख सकते हैं in short it is the rule, ये जो है ना वो आपके पास वो वाला रूल है which is used, जो कि इस्तेमाल होता है। कब इस्तेमाल होता है जी? When an algebraic expression, when an algebraic expression of the form of the form x की power n needs to be differentiated, ये भी आप लोग लिख सकते हैं needs to be differentiated। मैंने जो ना वो मजीद सिंप्लीफाई कर दिया आपके लिए। इन शॉर्ट अल मुख्तसरन it is the rule, ये वो वाला कानून है, वो वाला रूल है which is use, जो कि इस्तेमाल होता है when an algebraic expression of the form x की पावर n। जब आपके पास अलजेब्रिक एक्सप्रेशन की इस तरह की फॉर्म आ जाए कि किसी फंक्शन की पावर में कुछ मौजूद हो, x की पावर n की फॉर्म में हो, नीड्स टू बी डिफरेंशिएटेड, जब इस तरह की फॉर्म को आपने डेरिवेटिव लेना हो तो वहां पे हम लोग जो है ना वो पावर रूल इस्तेमाल करते हैं। ये इसकी शॉर्ट सी डेफिनेशन थी, आप लोग नोट कर लें। अब हम लोग बात करेंगे इसके फार्मूले की। फार्मूला जो है ना इसके अंदर कौन सा इस्तेमाल होता है, फार्मूला आप लोग जो है ना वो बहुत दफ़ा पढ़ चुके हैं, तो फिर भी जो है ना वो मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ उसके फार्मूले को। फार्मूला लिखने के बाद मैं आपको ये भी बताऊँगा कि ये फार्मूले में क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या यूज़ होता है। एक चीज़ जो है ना वो आप लोगों ने ज़हन में रखनी है, यहाँ पे जो x की पावर n है, ये जो आपके पास n है ये दरअसल रियल नंबर्स को शो कर रहा है। n कोई भी आपके पास एक रियल नंबर है, ठीक है। तो फार्मूला जो है ना वो आपके पास यहाँ पे क्या होगा, अगर आप लोगों के पास इस तरह आ जाए d over d x, x की पावर n, तो ये किसके इक्वल होगा, आपके पास क्या होगा, n जो है ना वो पीछे आ जाएगा, n आपके पास आ जाएगा पीछे, और जो है ना वो आपके पास यहाँ पे क्या बनेगा, n जो है ना वो ये बेसिकली फंक्शन के साथ पीछे यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा और x की पावर में आपके पास आ जाएगा n minus one, यानी कि जो भी आपके पास x की पावर में होगा वो उसमें से एक हमने माइनस कर देना है। power rule ये कहता है कि जो भी पावर में है वो पीछे फंक्शन के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और फंक्शन की जो भी पावर है उसमें हम लोग एक माइनस कर देंगे। यही आप लोगों के पास power rule है और power rule यही कहता है कि जब आप लोग इस तरह के अलजबरिक एक्सप्रेशन का, इस तरह के फंक्शन का डेरिवेटिव लेते हैं तो आप लोग क्या करते हैं, पावर पीछे आ जाती है, बैक में आ जाती है और उस फंक्शन की पावर में एक माइनस हो जाता है। ये था इसका जो है ना वो बेसिकली फार्मूला। अब फार्मूला पढ़ने के बाद हम इसकी कुछ एग्जांपल्स को देखते हैं, कांस्टेंट मल्टीपल रूल को भी देखेंगे। सबसे पहले इसकी एग्जांपल की बात करते हैं। देखिए, मैंने जो है ना आप लोगों को समझाने के लिए power rule हम कैसे इस्तेमाल करते हैं, बहुत ही सिंपलेस्ट जो एग्जांपल मेरे जहन में आ रही थी वो मैंने यहाँ पे लिया है कि d over d x x की पावर टू। इस तरह जो है ना आपके पास आ आप x की पावर में जो टू है, टू एक रियल नंबर है, आप लोग जानते हैं कि टू आपके पास एक रियल नंबर है, ठीक है। अब रियल नंबर्स कौन से होते हैं, वो बटे की शक्ल में भी हो सकते हैं, वो जो है ना वो किसी भी फॉर्म में हो सकते हैं, ठीक है, वन टू थ्री की फॉर्म में भी हो सकते हैं। इस तरह से आपके पास जो है ना एक्स की पावर में यहाँ पे टू आ चुका है, ठीक है। अब हम लोगों ने क्या करना है, इसका डेरिवेटिव लेना है। तो power rule ये कहता है कि ये जो पावर की पावर के ऊपर है ये पीछे आ जाएगा, यहाँ पे ये यहाँ पे टू जो है ना वो फंक्शन के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और x की पावर में आपने एक माइनस कर देना, टू माइनस वन कर देंगे तो ये बन जाएगा टू एक्स की power two minus one one आ जाएगा और टू को x के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू एक्स आ जाएगा। यही था आप लोगों के पास इसका आंसर, यही था आप लोगों के पास इसका डेरिवेटिव। हमने power rule लगाकर ये एग्जाम्पल सॉल्व की। इस तरह से जो भी x की पावर में आ जाए, हम आगे भी मजीद एग्जाम्पल्स करते हैं, मजीद बटे वाली भी लेके करते हैं, स्क्वायर रूट वाली भी लेके करते हैं। आपको सारी बातें जो है ना क्लियर हो जाएंगी, आपको सारी बातें समझ आएंगी। आपने बस लेक्चर को आखिर तक देखना है। अब हम जो है ना वो बाकी एग्जाम्पल्स को करने से पहले एक हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है, उसकी बात कर लेते हैं, बाकी एग्जाम्पल्स की बात भी साथ साथ करते हैं। यहाँ पे जो है ना वो हमारे पास एक रूल आता है कांस्टेंट मल्टीपल रूल। मे भी आप लोगों ने जो है ना वो इसका कॉन्सेप्ट पहले भी सुना हो या आप लोगों के जहन में है या नहीं है मुझे नहीं पता। बहरहाल जो है ना वो आप लोगों को मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि कांस्टेंट मल्टीपल रूल क्या होता है। कांस्टेंट मल्टीपल रूल की जो है ना वो कुछ फॉर्म जो है ना इस तरह से होती है कि अगर आप लोगों के पास इस तरह से फंक्शन आ जाए डी ओवर डी एक्स, यहाँ पे आपके पास कोई कांस्टेंट हो फंक्शन के साथ मल्टीप्लाई हो रहा हो सी एफ ऑफ एक्स, अगर जो है ना वो कोई भी फंक्शन के साथ कोई कांस्टेंट जो है ना वो मल्टीप्लाई हो रहा हो d over d x C f of x, तो इसको जो है ना वो क्या करेंगे, ये कांस्टेंट बाहर आ जाता है, कांस्टेंट के साथ डेरिवेटिव नहीं लेते, कांस्टेंट बाहर आ जाता है। ये सी कांस्टेंट बाहर आ जाएगा तो हम लोग डेरिवेटिव लेंगे इस फंक्शन का d over d x f of x.
ये होता है जी बेसिकली आप लोगों के पास कांस्टेंट मल्टीपल रूल। जब हम इसकी एग्जांपल्स करेंगे आपको क्लियर मजीद क्लियर हो जाएगा कि अगर इस तरह की फॉर्म आ जाए कि फंक्शन के साथ कांस्टेंट मल्टीप्लाई हो रहा हो तो आप लोग कांस्टेंट को वैसे बाहर लिख देते हैं और डेरिवेटिव लेते हैं उस फंक्शन का। तो हम लोग जो है ना एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। सबसे पहले एग्जाम्पल जो है ना वो मेरे जहन में यहाँ पे आ रही है, मैंने यहाँ पे लिखी भी हुई है। तो सबसे पहले एग्जाम्पल है d over d x three x की पावर टू। देखें जी, d over d x three x की पावर टू। अब देखिए यहाँ पे ये आपके पास एक फंक्शन है, इसके साथ एक कांस्टेंट थ्री मल्टीप्लाई हो रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, कांस्टेंट मल्टीपल रूल क्या करेंगे जी, थ्री को पीछे लिख लेंगे, पहले लिख लेंगे और डेरिवेटिव लेंगे आप लोग x की पावर टू का। अब इस तरह की फॉर्म आपके पास थ्री पीछे आ गया, d over d x x की पावर टू। अब फिर जो है इस तरह की फॉर्म आपके पास बन चुकी है। अब आप लोग यहाँ पे पावर रूल लगाएंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे, आपके पास आंसर आ जाएगा। तो पावर रूल लगाएंगे तो थ्री वैसे का वैसे आ जाएगा, टू पीछे आ जाएगा, तो ये बन जाएगा एक्स की पावर वन। हम मैंने डायरेक्ट कर दिया, तो थ्री को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा सिक्स एक्स। और यही जो है ना वो आप लोगों के पास आंसर है इस एग्जाम्पल का, इस क्वेश्चन का। इसी तरह से जो है ना वो आप लोग डिफरेंट एग्जाम्पल्स लेके कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक और एग्जाम्पल की बात करता हूँ आपके सामने, तो मज़ीद जो है ना वो आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। देखते हैं जी, देखिए जी एग्जाम्पल की बात करते हैं जी, d over d x four x की पावर थ्री ओवर फाइव। अब यहाँ पे भी जो है ना वो सबसे पहले कांस्टेंट मल्टीपल रूल लगाते हुए आप लोग जो है ना वो इस कांस्टेंट को साइड पे कर लेंगे, तो बाकी इसको बाद में आप लोग सॉल्व करेंगे। फोर को वैसे का वैसे लिख लिया तो ये आपके पास बन गया d over d x x की पावर थ्री ओवर फाइव। अब आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे, फोर एज it is आ जाएगा। अब यहाँ पे x की पावर थ्री ओवर फाइव है तो यहाँ पे आपके पास लगेगा पावर रूल, यहाँ पे आप लोगों को पावर रूल लगेगा। तो पावर रूल क्या कहता है जी, ये जो पावर आपके पास होती है ये पीछे आ जाएगी, थ्री ओवर फाइव पीछे आ जाएगी, और जो x की पावर होती है उसमें एक माइनस कर देते हैं, three over five minus one कर देते हैं आप लोग, ठीक है। तो ये जो है ना वो मजीद इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये क्या बनेगा, चार को तीन से मल्टीप्लाई कर दें, चार तीन बार बारह, तो लिखें बारह ओवर पाँच आ जाएगा। और x की पावर में अब three over five minus one है, तो यहाँ पे अगर आप लोग फाइव यहाँ पे एल सी एम लेते हैं तो फाइव एल सी एम ले फाइव फाइव से कैंसिल तो बन जाएगा थ्री माइनस फाइव। अब देखें जिसको मजीद सिंप्लीफाई करके देखता हूँ, ये बनेगा ट्वेल्व ओवर फाइव एक्स की पावर थ्री माइनस फाइव करेंगे तो ये आएगा minus two over five, x की power minus two over five. अब ये आंसर भी इसका जो है ना वो ठीक है। अगर जो है ना आप लोग इसको पॉजिटिव में लेना चाहते हैं तो आप पॉजिटिव में भी ले सकते हैं, ट्वेल्व ओवर फाइव। अब अगर इसको नीचे ले जाएं तो ये बन जाएगा x की पावर टू ओवर फाइव।
ये आंसर भी करेक्ट है, ये आंसर भी करेक्ट है, आपकी अपनी मर्जी है, क्योंकि x की पावर में माइनस टू ओवर फाइव है, जब ये नीचे जाएगा बटे में जाएगा तो ये टू ओवर फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो यही जो है ना वो इसका आप लोगों के पास आंसर था। अब देखिए एक मजीद जो है ना इसकी एक और एग्जाम्पल की बात करते हैं हम, जो है ना वो क्या करेंगे, स्क्वायर रूट वाली एग्जाम्पल लेके चेक कर लेते हैं ताकि आपको ईच एंड एवरीथिंग क्लियर हो जाए। मेरे पास यहाँ पे एक एग्जाम्पल मौजूद है d over d x seven square root x. देखें जी, d over d x seven है और आपके पास स्क्वायर रूट एक्स है। अब सबसे पहले क्या करेंगे, इस कांस्टेंट को साइड पे कर लें। कांस्टेंट को आप लोग साइड पे करेंगे तो ये बन जाएगा d over D x. अब देखें ये आपके पास स्क्वायर रूट एक्स है, स्क्वायर रूट एक्स को आप लोग एक्स की पावर वन ओवर टू भी लिख सकते हैं। एक्स की पावर वन ओवर टू मैंने लिख लिया क्योंकि स्क्वायर रूट का मतलब ही ये होता है कि एक्स की पावर में वन ओवर टू है। अब आप लोग क्या करेंगे, सेवन को वैसे के वैसे लिखा, यहाँ पे पावर रूल लगा देंगे, पावर रूल पावर पीछे आ जाएगी, वन ओवर टू पीछे आ जाएगी, एक्स की पावर में one over two minus one हो जाएगा क्योंकि पावर में एक माइनस हो जाता है। अब आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सेवन को वन से मल्टीप्लाई किया तो ये बन जाएगा सेवन ओवर टू, एक्स की power one over two minus one करेंगे तो ये आएगा जी एक्स की power minus one over two. यहाँ पे इसका एल सी एम लेंगे तो ये आएगा एक्स की power minus one over two. अब देखें जी यहाँ पे ये क्या बन जाएगा सेवन ओवर टू और x की पावर माइनस वन ओवर टू है, जब माइनस की जो है ना वो नीचे आएगी तो ये बन जाएगा टू इंटू टू एक्स की पावर वन ओवर टू। अब x की power minus one over two ऊपर था, नीचे आगे बन गया टू एक्स की पावर वन ओवर टू। अब हम लोग जानते हैं कि x की power one over two square root x के बराबर होती है, तो लिख सकते हैं यहाँ पे आप लोग seven over two into square root x. ये आप लोगों के पास जो है ना वो आंसर आ चुका इस एग्जाम्पल का। फाइनली जो है ना वो आखिर में मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूँ छोटी सी। अगर जो है ना वो आप लोगों के पास इस तरह का फंक्शन आ जाए स्क्वायर रूट की फॉर्म में, अगर वो बोले जी स्क्वायर रूट एक्स का डेरिवेटिव लें, तो इसका डेरिवेटिव सिंपली जो है ना वो ये होगा, इसका डेरिवेटिव होगा जी यहाँ पे अगर आपको आ जाए d over d x square root x का डेरिवेटिव लें तो इसका आंसर आएगा one over two into square root x. ये बात जो है ना आप लोग जहन में रख लें कि अगर आप लोग को आप लोगों के पास x का जज़र, y का जज़र, z z का जज़र कुछ भी जो है ना वो स्क्वायर रूट आ रहा है यहाँ पे, तो उसका डेरिवेटिव ये होता है one over two into square root x. अब क्योंकि यहाँ पे इसके साथ कांस्टेंट जो था वो सेवन था, तो साथ यहाँ पे सेवन आ गया, seven over two into square root x. अगर यहाँ पे साथ नाइन होता तो यहाँ पे answer nine over two into square root x. अगर यहाँ पे थ्री होता तो यहाँ पे answer three over two into square root x. यानी कि इस स्क्वायर रूट वाले का आंसर इसी फॉर्म में आता है one over two into square root x, साथ जो भी कांस्टेंट होता है वो ऊपर आ जाता है। ये था डियर स्टूडेंट्स आज का लेक्चर पावर रूल के हवाले से। मैंने कोशिश किया कि ईच एंड एवरीथिंग जो है वो आपको क्लियर करूँ।
मैंने जो है वो डेफिनेशन आपको बताई है, उसके बाद मैंने फार्मूला बताया, डिफरेंट एग्जांपल्स को देखा, constant multiple rule को देखा, each and everything I hope आपको समझ आ गई होगी। अगर आपको जो है ना वो वीडियो अच्छी लगी है, आप सब्सक्राइब लाजमी किया करें, बेल के बटन को भी प्रेस किया करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, अपने क्लासमेट्स के साथ लाजमी शेयर कीजिए। अगर आपको कहीं से समझ नहीं आती, कहीं से कोई क्यूरी होती है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर इंस्टाग्राम पर ज्वाइन करें, इंस्टाग्राम का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है। इसके अलावा आप हमसे राब्ता करके हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में भी ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।